हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल KAVINDRA BHAIYA पर। तो दोस्तों, आज हम लोग कक्षा बारह का बहुविकल्पीय प्रश्न देखेंगे, ठीक है। ये जो बहुविकल्पीय प्रश्न है वो हम लोग हिंदी से लिए हैं। तो आइए दोस्तों देखते हैं कक्षा बारह का बहुविकल्पीय प्रश्न। प्रश्न पहला है, सदल मिश्र की रचना है। क नंबर है प्रेम सागर, ख नंबर है नासिकेतोपाख्यान और ग नंबर है सुखा सागर और घ नंबर है उदय भानु चरित्र। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है ख नंबर नासिकेतोपाख्यान। आइए दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं। दो नंबर प्रश्न है, भारतेंदु युग के लेखक हैं। क नंबर बालकृष्ण भट्ट, ख नंबर कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर, ग नंबर है अध्यापक पूर्ण सिंह और घ नंबर है डॉक्टर संपूर्णानंद। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है क नंबर बालकृष्ण भट्ट। आइए दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं तीन नंबर, हिंदी साहित्य के आधुनिक काल को गद्य काल की संज्ञा किसने दी? क नंबर है भारतेंदु हरिश्चंद्र, ख नंबर है महावीर प्रसाद द्विवेदी, ग नंबर है आचार्य रामचंद्र शुक्ल और घ नंबर है बाबू श्याम सुंदर दास। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है ग नंबर आचार्य रामचंद्र शुक्ल। आइए अगला प्रश्न देखते हैं चार नंबर, हरिशंकर परसाई की जैसे उनके दिन फेरे किस विधा की रचना है? क नंबर है उपन्यास, ख नंबर है कहानी, ग नंबर है निबंध और घ नंबर है नाटक कर। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है ख नंबर कहानी। आइए अगला प्रश्न देखते हैं पाँच नंबर, आनंद कदम्बिनी पत्रिका के संपादक थे। क नंबर है प्रताप नारायण मिश्र, ख नंबर है बाल मुकुंद गुप्त, ग नंबर है राधाचरण गोस्वामी और घ नंबर है बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है घ नंबर बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन। आइए अगला प्रश्न देखते हैं छह नंबर, मेरी असफलताएं किस विधा की रचना है? डायरी, ठीक है, ख नंबर है आत्मकथा, ग नंबर है जीवनी और घ नंबर है संस्मरण। तो इसका सही उत्तर है ख नंबर आत्मकथा। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है सात नंबर, भारतेंदु युगीन गद्य की समय सीमा क्या है? क नंबर है 1750 से 1850 तक ईस्वी तक, ठीक है, ख नंबर है 1850 से 1900 ईस्वी तक और ग नंबर है 1900 से 1920 ईस्वी तक और घ नंबर है 1920 से 1936 ईस्वी तक। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है ख नंबर, ठीक है।
अठारह सौ पचास से उन्नीस सौ ईस्वी तक। आइए अगला प्रश्न देखते हैं, आठ नंबर। भारतेंदु युग से पूर्व गद्य के लेखक हैं। क नंबर मुंशी सदा सुखलाल, ख नंबर रामचंद्र शुक्ल, ग नंबर बालकृष्ण भट्ट, घ नंबर महादेवी वर्मा। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है क नंबर मुंशी सदा सुखलाल। आइए अगला प्रश्न देखते हैं, नौ नंबर। प्रारंभिक गद्य लेखकों में दो राजाओं में से एक हैं। क नंबर मुंशी सदा सुखलाल, ख नंबर सदल मिश्र, ग नंबर है शिव प्रसाद सितारे हिंद और घ नंबर है लल्लू लाल। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है ग नंबर शिव प्रसाद सितारे हिंद। आइए अगला प्रश्न देखते हैं, दस नंबर। सुख सागर के लेखक हैं। क नंबर है लल्लू लाल, ख नंबर है मुंशी सदा सुखलाल, ग नंबर है इंसा अल्लाह खां और घ नंबर है सदल मिश्र। तो इसका सही उत्तर है ख नंबर मुंशी सदा सुखलाल। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है ग्यारह नंबर, हरिश्चंद्र को भारतेंदु की पदवी से सुशोभित किया गया। तो उनको भारतेंदु जी जो है उनको पदवी की से कब सुशोभित किया गया था? क नंबर है 1860 में ईस्वी में, ख नंबर है अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में, ग नंबर है अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में और घ नंबर है 1880 ईस्वी में। तो इसका सही उत्तर है घ नंबर 1880 ईस्वी में। आइए अगला प्रश्न देखते हैं, बारह नंबर। शिव प्रसाद सितारे हिंद किस युग के लेखक हैं? क नंबर है भारतेंदु पूर्व युग, ख नंबर है भारतेंदु युग, ग नंबर है द्विवेदी युग और घ नंबर है छायावादोत्तर युग। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है ख, क नंबर भारतेंदु पूर्व युग। आइए अगला प्रश्न देखते हैं, तेरह नंबर। नासिकेतोपाख्यान के रचयिता हैं। क नंबर इंसा अल्लाह खां, ख नंबर है सदल मिश्र, ग नंबर है प्रताप नारायण मिश्र और घ नंबर है काशीनाथ खत्री। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है ख नंबर सदल मिश्र। आइए अगला प्रश्न देखते हैं, चौदह नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस रचना के लेखक गोसाई गोकुलनाथ हैं? क नंबर है सिंगार रस मंडल, ख नंबर है चौरासी वैष्णवम की वार्ता और ग नंबर है अष्टयाम और घ नंबर है पद्म पुराण। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है ख नंबर चौरासी वैष्णवम की वार्ता।
आइए अगला प्रश्न देखते हैं। इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है पंद्रह नंबर, श्रृंगार रस मंडल के रचयिता हैं। क नंबर भारतेंदु हरिश्चंद्र, ख नंबर है महादेवी वर्मा, ग नंबर है गोसाई विठलनाथ और घ नंबर है राधाचरण गोस्वामी। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है ग नंबर गोसाई विठलनाथ। तो दोस्तों आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।